गिंती की पुस्तक अध्याय तैतीस इस्राइलियों के पड़ाव पड़ाव की नामा वली जब से इस्राइली मुसा और हरुन की अगवाई से दल बांद कर मिस्र देश से निकले तब से उनके ये पड़ाव हुए मुसा ने यहोवा से आग्या पाकर उनके कूच उनके पड़ावों के अनुसार लिख दिये और वे ये है पहले महिने के पंद्रवे दिन को उन्होंने रामसे से कूच किया फसह के दूसरे दिन इस्राइली सब मिस्रियों के देखते बेखटके निकल गए जबकि मिस्री अपने सब पहलोठों को मिट्टी दे रहे थे जिन्हें यहोवा ने मारा था और उसने उनके देवताओं को भी दंड़ दिया इस्राइलियों ने रामसे से कूच करके सुकोत में डेरे डाले और सुकोत से कूच करके एताम में जो जंगल के छोर पर है डेरे डाले और एताम से कूच करके वे पिह हिरोत को मुड़ गए जो बाल सपोन के सामने है और मिगदोल के सामने डेरे खड़े किये तब वे पिह हिरोत के सामने से कूच करके समुदर के बीच होकर जंगल में गए और एताम नाम जंगल में तीन दिन का मार्ग चल कर मारा में डेरे डाले फिर मारा से कूच करके वे एलिम को गए और एलिम में जल के बारह सोते और सत्तर खजूर के व्रुक्ष मिले और उन्होंने वहां डेरे खड़े किये तब उन्होंने एलिम से कूच करके लाल समुदर के तीर पर डेरे खड़े किये और लाल समुदर से कूच करके सीन नाम जंगल में डेरे खड़े किये फिर सीन नाम जंगल से कूच करके उन्होंने दोपका में डेरा किया और दोपका से कूच करके आलुष में डेरा किया और आलुष से कूच करके रपीदिम में डेरा किया और वहां उन्होंने रपीदिम से कूच करके सीने के जंगल में डेरे डाले और सिने के जंगल से कूच करके किबरो थत्तावा में डेरा किया। और लिबना से कूच करके रिस्सा में देरे खड़े किये, और रिस्सा से कूच करके कहे लाता में देरा किया, और कहेलाता से कूच करके शेपेर परवत के पास डेरा किया। मिक्ता में डेरे डाले। फिर मिक्ता से कूच करके उन्होंने हश्मोना में डेरे डाले। और हश्मोना से कूच करके मोसे रोध में डेरे खड़े किये। और मोसे रोध से कूच करके याकानियों के बीच डेरा किया। और याकानियों के बीच से कूच करके हुरह गिद्दागाद में डेरा किया, और योतपाता से कूच करके अबरोना में डेरे खड़े किये, और अबरोना से कूच करके एस्योन गेबेर में डेरे खड़े किये, और एस्योन गेबेर से कूच करके उन्होंने सीननाम जंगल के कादेश में डेरा किया, फिर कादेश से कूच करके होर परवत के पास जो एदोम देश के सिवान पर है डेरे डाले, वहां इस्राइलियों के मिस्र देश से निकलने के 40 वे वर्ष के 5 महने के पहले दिन को हारुन याजक यहवा की आग्या पाकर होर परवत पर चढ़ा और वहां मर गया और जब हारुन होर परवत पर मर गया तब वहां 123 वर्ष का था और अरात का कनानी राजा जो कनान देश के दक्षिन भाग में रहता था उसने इस्राइलियों के आने का समाचार पाया तब इस्राइलियों ने होर परवत से कूच करके सलमोना में डेरे डाले और सलमोना से कूच करके पुनोन में डेरे डाले और पुनोन से कूच करके ओबोस में डेरे डाले और ओबोस से कूच करके अबारिम नाम डिहों में जो मोवाप के सिवान पर है डेरे डाले तब उन डिहों से कूच करके उन्होंने दिबोन गाद में डेरा किया और दिबोन गाद से कूच करके अलमोन दिब लावतेम में डेरा किया और अलमोन दिब लावतेम में से कूच करके उन्होंने अबारीम नाम पहाडों में नबों के सामने डेरा किया फिर अबारिम पहाडों से कूच करके मौवाप के अराबा में यरिहों के पास यर्दन नदी के तट पर डेरा किया। और वे मौवाप के अराबा में वित्य शिमोट से लेकर आबेल शित्तिम तक यर्दन के तीर-तीर डेरे डाले। फिर मौवाप के अराबा में यरिहों के पास की यर्दन नदी के तट पर यहोवा ने मुसा से कहा, इस्राइलियों को समझा कर कह, जब तुम यर्दन पार होकर कनान देश में पहुँचो, तब उस देश के निवासियों को उनके देश से निकाल देना, और उनके सब नकाशे, पत्थरों और धली हुई मुर्तियों को नाश कर देना और उनके सब पूजा के उचे स्थानों को धा देना और उस देश को अपने अधिकार में लेकर उसमें निवास करना क्योंकि मैंने वह देश तुम ही को दिया है कि तुम उसके अधिकारी हो और तुम उस देश को चिठी डाल कर अपने कुलों के अनुसार बाठ लेना। अर्थात जो कुल अधिक वाले हैं उन्हें अधिक और जो थोड़े वाले हैं उनको थोड़ा भाग देना। जिस कुल की चिठी जिस थान के लिए निकले वही उसका भाग ठहरे। अपने पितरों के गोतरों के अनुसार अपना अपना भाग लेना। परंतु यदि तुम उस देश के निवासियों को अपने आगे से न निकालोंगे तो उनमें से जिनको तुम उसमें रहने दोंगे वे मानों तुमारी आख में काटे और तुमारे पांजरों में केले ठहरेंगे और वे उस देश में जहां तुम बसोगे तुमें संकट में ड झाल झाल